तो मैं इस समय था पंडोखर धाम में और पंडोखर धाम में आप जब आते हैं, पहली बार हो या दूसरी बार हो, वो यहाँ पे क्रम चलता है, क्या आपको विधि करनी होती है, उस विधि के बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो में। तो जिस प्रकार से आप पहली बार आते हैं तो पहली बार आप आते हैं तो आपको सबसे पहले जाना है गंगा मैया में, पुष्पावती गंगा मैया है जो कि थोड़ा चल के जाना पड़ता है। वहाँ पे जाते हैं, स्नान करते हैं, शुद्ध होते हैं। उसके बाद में फिर आप आते हैं बालाजी मंदिर पे। तो मैं अभी इस समय बालाजी मंदिर पे पहुँच चुका हूँ। यहाँ की क्या प्रोसेस है वो मैं आपको दिखाता हूँ सिस्टम से। अभी लेके चलते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ अंदर आते हैं तो आपको जैसे सबसे पहले आते हैं, यहाँ पे हनुमान जी बालाजी महाराज का मंदिर मिलता है, जो कि प्राचीन मंदिर है। यहाँ पे आप आके दर्शन करते हैं। पहली दूसरी बार में जो भी जब भी आते हैं तो यहाँ पे आके दर्शन करते हैं। इसके बाद में दर्शन करने के बाद, प्रसाद चढ़ाने के बाद यहाँ से आप आते हैं तो यहाँ पे सूर्य भगवान जी का मंदिर है। सूर्य वाला, शिव वाला हनुमान जी महाराज जी का मंदिर है। तो यहाँ पे शंकर जी महाराज जी के मंदिर पे आप आते हैं। मंदिर पे शंकर जी का पूरा परिवार विराजमान है। यहाँ पे आप आके दर्शन करते हैं और जो पुष्पावती गंगा मैया में स्नान करते हैं तो वहाँ पे पानी की बोतल मिलती है या अपने पास भी कोई शुद्ध बोतल है तो उसको धो के गंगा जल लेके आ सकते हैं। और यहाँ पे शंकर भगवान जी की जो परिवार है, उनकी फैमिली है, उन पे विसर्जन करते हैं। यहाँ पे लोटा रखे हुए हैं, बोतल से किसी को भी जल नहीं चढ़ाना है, सभी पे यहाँ को लोटा लेना है, भले थोड़ा सा समय लगे क्योंकि आप धार्मिक स्थल में आते हैं तो समय लेके आइए, जल्दीबाजी में नहीं आना है। तो यहाँ पे लोटा लेना है और अपनी बोतल से जल भरना है और शंकर भगवान के ऊपर जल चढ़ाना है उस प्रकार से। और फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो ये थार रखा हुआ है। थार में यहाँ पे शिव जी भगवान और कुछ पिंडी विराजमान है, भगवान है, वो विराजमान है। यहाँ पे जल विसर्जन करना है और यहाँ से जो आप ये शंख देख पा रहे हैं, शंख से जल भर के जो आपकी बोतल में जल बचा हुआ है, आधा बचा है, उससे कम बचा है, तो शंख से इस प्रकार से भर के अपनी बोतल में जल भर लेना है। यहाँ की आपकी प्रोसेस पूरी होती है। उस बोतल को आप घर पे लेके जा सकते हैं और गंगा जल की तरह उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको कोई छोटी मोटी कोई भी बीमारी है तो गंगा जल का जो यहाँ पे यहाँ से लेके जा रहे हैं उसको आप ले सकते हैं, दवा के रूप में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ से ये प्रोसेस होती है। आप दिखाए जिस प्रकार से सूर्य भगवान जी का मंदिर है, गणेश भगवान जी विराजमान हैं, वो सभी प्रकार यहाँ दीपक नहीं जलाना है। यहाँ पे सीधे शब्दों में लिखा हुआ है, यहाँ पे दीपक और अगरबत्तियाँ नहीं जलानी है अंदर। तो यहाँ से अपन ये प्रोसेस होती है, पहली बार पता चल जाता है, दूसरी बार में तो सब पता ही होता है। यहाँ से आते हैं, परिक्रमा करते हैं, जैसे भक्त बैठे हुए हैं तो इस प्रकार से यहाँ पे माला का जाप करना है। जैसे ये यहाँ पे पंडोखर धाम चालीसा है जो कि यहाँ प्रसाद के साथ में मिल जाता है। एक आपको माला आपको घर से भी लेके आ सकते हैं माला खरीद के, या यहाँ पे आप खरीद सकते हैं। तो यहाँ पे इस प्रकार से माला का जाप, ग्यारह माला और ग्यारह हनुमान चालीसा वो पाठ करने होते हैं। सभी भक्त अपने अपने बारी बारी से यहाँ पे आधा घंटा बैठ के, एक घंटा बैठ, जितनी आपकी श्रद्धा है उतना आप यहाँ पे कर सकते हैं, क्योंकि धार्मिक स्थल में जो भी आपके काम होते हैं वो सभी भगवान के माध्यम से होते हैं, ना कि ऐसा यहाँ पे आने मात्र से। जो आप जब अपनी श्रद्धा से करेंगे, यहाँ पे आप चलते हैं, परिक्रमा लगाते हैं, हम भी परिक्रमा लगा लेते हैं साथ में। एक बार हमने लगा ली है, फिर भी दोबारा लगा लेते हैं। यहाँ पे चारों साइड आप देखेंगे, भक्तों को जहाँ भी बैठने की जगह मिलती है, भक्त यहाँ पे बैठ के माला का जाप करते हैं। और माला की विधि है, वो सारा मेरा <clears throat> मेरे चैनल पे वीडियो डाला हुआ है, किस प्रकार से माला का जाप करना है, आप देख सकते हैं। क्योंकि जो गुप्ता जी हैं, यहाँ पे गुप्ता जी ने माला की विधि बताई हुई है, किस प्रकार से माला का जाप करना होता है, वो सारी विधि आप जाके चैनल पर देख सकते हैं वीडियो। आप सभी जगह जाएँगे तो यहाँ पे आपको भक्त मिल जाएँगे। सभी जगह अपना सभी लोग माला और चालीसा अपना पाठ कर रहे हैं। आधा घंटा, एक घंटा जितने उनका पास जितना समय है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे करनी होती हैं। और यहाँ से अपन इसके बाद में चलते हैं बाहर, या तो आप इस गेट से निकल के जा सकते हैं बाहर, या उस गेट से, हम इसी गेट से निकल के जा रहे हैं, आपको दर्शन करवाई दिए। तो यहाँ की ये सिस्टम है, यहाँ पे बालाजी मंदिर का। और इसके बाद में आपको हम लेके चलेंगे, जो धाम में जाते हैं वहाँ पे धाम में जितने भी मंदिर हैं वहाँ पे जाके आपको दर्शन कराएँगे, वहाँ की विधि बताएँगे, बारी बारी से सब पूरी जानकारी देंगे। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटी को ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, जिससे हम जो भी वीडियो डालें उसकी जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचती रहे और आपको पंडोखर धाम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त हो। और अगर आप लोगों को किसी और भी प्रकार की जानकारी चाहिए जो नए भक्त हैं तो हमारे चैनल पर कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर सभी भक्त दीपक जलाते हैं। आप जिस प्रकार से देखेंगे यहाँ पे सभी प्रकार, ये पूजा में तो दीपक होता ही है, तो यहाँ पे अंदर दीपक नहीं जलाना है, यहाँ पे दीपक जला के रखने हैं, दीपक और अगरबत्ती। तो इसी प्रकार से आप जो भी जानकारी आपको चाहिए तो आप कमेंट करिए, हम आपके यहाँ तक जानकारी पहुँचा देंगे कमेंट के माध्यम से या वीडियो के माध्यम से। जैसे मैंने वीडियो में आपको आगे बता ही दिया कि यहाँ की क्या विधि है, तो यहाँ इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। सभी लोग लाइक करना, शेयर भी करना। जय श्री राम, जय pandokharsarkar।